उन्हों ने इसके बारे में सोचा, स्क्रिप्ट लिखवाई, ज्यादा तर पेजेज जो हैं इस प्ले की, वो रसीदी टिकेट जो अमरिता प्रेतम की ऑटो बायग्रफी है, उसमें से लिए गए हैं, और थेंटिक बिल्कुल उनकी जबानी है, जो अमरिता जी नहीं लिखा वो ही हम बोल रहे हैं, और एक सूप, एक क्यारेक्टर है वक्त, जो सवाज जवाब करता है और प्ले को जादा वक्त के लिए, और साहिर लुध्यानली का रोल टॉम ओल्टर कर रहे हैं, एवरिबड़ी नोस अटमरिता प्रेतम उसमेडली लवेट साहिर लुध्यानली, तो वो भी है मारे प्ले में, कुछ जिख्र बच्चों का भी है, उनकी एक लड़की थी, एक लड़का था अबिता जी का, उनके बारे में भी कुछ-कुछ है, प्ले में, सो बेसिकली, पार्टिशन, पेन ऑफ पार्टिशन, हर मीटिं इम्रोजी, हर मैद लफ और साहिर लुध्यानली, वर बाओ 15-20 यह, हर फेल्मारिज, एवरिधिंग, वरिधिंग, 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 व पूछा है, एक्चुली, नाइदर सत्यू, नौर मैं प्रोडूजी, वो मेरे नेबर हुड में रहते थे, I was in K-36, they were in K-25, so their house was just diagonally opposite mine, and I used to be in and out of her house very often, और तब ऐसा लगता ही नही था कि मैं इतनी बड़ी हस्ती के साथ इंटरेक्ट रही हूं, क्योंकि वो मुझ से को चा आली साल जादा बड़ी थी, पर हम बिलकुल जैसे सेहली हो गई थे, in fact, Janardhan Thakur, the great journalist, had once asked her, that I know Imrozi is your soulmate, उसके अलावा भी कोई है, तो Amrita जी नही का, लवली मेरी soulmate है, so that was, that actually appeared in the press, so इतनी closeness थी और जब Mr. K.K. Kohli approached me to play Amrita, I was really taken aback, because he said he had spoken to Poonam Dhilom before that, to Deepti Nawal, and then somehow he zeroed down on me, so उस वक मैं 22 फिल में शूट कर रही थी for Ministry of HRD, और बहुत ही हेक्टिक शेडूल में थी, तो जब K.K. Kohli सर ने कहा कि आप ये रोल करें, तो मैं कहते कहते कि मेरे पास अभी तो बहुत हेक्टिक है, मैं चुप हो गई, हेक्टिक शे समझ गई, कि अमरिता जी जहां पर भी हैं, ये उनका किया हुआ काम है, क्योंकि जब भी मैं उनके पास जाती थी और कहती थी, अमरिता जी एक अच्छी सी कहानी दे दे, मुझे फिल्म बनानी है, हाँ मैं तनो दे दे आंगी, पर तू एक्टिंग जरूर करेंगी, मतलब that used to be her शर्थ, कि मैं आपको दूँगी जरूर एक कहानी, पर प्रोवाइडेड यू एक्टिंग, सो मुझे लगा कि she had lot of connection with outer space, तो मुझे लगा कि शायद वह वहां से बैठी-बैठी भी यही कह रही है, कि लवलीन तुम्हें यह करना है, जीच पे जाने से पहले, मै मैं हमेशा हाथ जोड के अमरिता जी से प्रात्तना करती हूं, कि अमरिता जी अब आप परफॉर्म करें, मैं बस करती जाओंगी अपनी लाइन और सब कुछ, पर परफॉर्म आपको करना है, आपकी रूफ मेरे में होनी चाहिए, ताकि लोगों को यह लगे ही नहीं कि लव स्ट्रीम करें अर्चाहिए बसक्ताइ नहीं करना है, कि अबस मेरे में इस तो जाभ साना है में थोड़ीज़, जावे यह वारी नहीं कर दो, सब्यु दूट यादो, चंडि़्य अब आप्त्याला, जब पत्याला में हमने परफॉर्म किया तो कमाल का हुआ इंसिडिंग, We had two shows, one after the other तो रात के ग्यारा बजे जब हम खाना खा रहे थे प्लेस के बार तो उनके डीन आ और मुझे कहने लगे लवलीन पांच मिनट के लिए मेरे घर पर आ जाओ कॉफी पीने तो मैंको कोई खास बात है तो कहने लगे हां मुझे ऐसा लगेगा के अमरिता मेरे खर हो कर गई because he knew her very well ज्यादा तर ये पंजाबी के प्रोफेसर राइटर नो अमरिता जी and he said I had forgotten के स्टेज पे तुम थी और अमरिता नहीं थी मुझे लगा अमरिता ही है so then our entire team went to his house beautiful house full of books and we had coffee there and came back so beautiful experiences and like I said it is an honor to work with Satyu I had worked earlier in two of his films Hindi में सुखा and Satyu got the national award for it and बरा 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 in Kannar and this is a third time I'm working with him in this play so जब के के कोली ने मुझे बोला के Satyu वो और देरेक्टर because it's such a pleasure to work with him he gives the artist complete freedom to express, to innovate, to ask Satyu can I do it this way, can I do it that way and mostly he would say yes mostly he would say yes because I think he understands an actor's instinct you know and to follow your urge when you're acting you have to find your moment of truth in everything that you say and Satyu allows that which is the biggest thing so I think now it'll be nice if Satyu were to address you and then we can take questions and answers thank you thank you वो बोड़ा है ऑर इनके काहनी पर बेस्किया हो और विशियों बेस्कियों में फिल्मों में थे ये देकिए है तो तो मैंने काए कि ठीक है हाँ ये हो सकता बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि आप politically सहमत हैं इनसे ये बहुत बड़ा question है नहीं मैं सहमत नहीं हूँ फिर भी मैं इनमें एक चीज देखता हूँ एक 40 साल का एक relationship between her and Imroz इसे इस जमाने में बहुत माने रखता है that itself is enough to direct a play politically हम अलग-अलग हम सोच वचार के हैं वो तो अलग बात है